नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल वास्तु उपाय में दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को जरूर दबाएं दोस्तों दिन की सुरुआत अगर अच्छी होती है तो पूरा दिन अच्छा गुजरता है साइद इसलिए घर से निकलते समय माताएं अपने बच्चों को दई खिलाती है जिससे उनके बच्चे का दिन अच्छा भीते दोस्तों हमारे पुराणों में कुछ ऐसी चीजों का वर्णन किया गया है जो अगर सुबह के समय घटित हो तो यह संकेत होता है कि आपका पूरा दिन सांदार बीतने वाला है दोस्तों हम आपको दस ऐसी चीजों के बारे में बताने जाते हैं जिने अगर आप सुबह उठकर देखते हैं तो समझ लीजिए आपका दिन बन जाएगा दोस्तों सुबह उठकर दोनों हतेलियों हातों की दोनों हतेलियों को देखना सुबह मना जाता है कहा जाता है हातों में ब्रह्मा, देवी लक्षमी, देवी सर्षती का वास होता है इसलिए सुब़ सुब़ इन्हें देखना सुब़ माना जाता है दोस्तों घर से निकलते समय अगर सुब़ सुब़ आपको गाय दिख जाए या कोई गाय का दूद निकाल रहा हो वह दिख जाए तो ये सुब़ माना जाता है गाय के बचड़े को दूद बिती वे देखना भी सुब़ माना गया है नहीं दोस्तों सुब़ सुब़ पक्षियों का दिखना एं उनकी चहचाट को सुनना भी सुब़ होता है इसके साथ ही सुब के समय यदि आपको सफेद फूल, हाथी या अपना कोई मित्र दिख जाए तो उसे सुब माना जाता है दोस्तों सुब के समय यदि आपको हवन होता दिखे या आग दिखे विशेश रूप से यदि वो हवन कुंड की हो तो ये बिहयत सुब संकेत होता है अगनी आपके जीवन की सभी बुराईयों को जला कर आपके जीवन को सुब बनाती है दोस्तों पुराणों में सुअगन इस्त्रियों को देवी का रूप माना गया है सुब सुवगन इस्त्री का दिखना भी शुब होता है ऐसा कहा गया है कि ये इस्त्री घर की ना होकर बाहर की होनी चाहिए अगर राश्ते में सुवगन इस्त्री दिखे तो बहुती सुब संकेत होता है वहीं दोस्तों सुबह की समय अगर आरती होती दिखे तो इसे बहुती सुब माना गया है आरती मन के सभी विकारों को दूर करती है दोस्तों मंदिर की घंटी सुने देना भी सुब संकेद माना गया है आप सुबह के समय घर से किसी महतरपूर्ण कारी के लिए निकले हैं तो रास्ते में आपको मंदिर की दर्शन हो जाए तो ये सुबह होता है वहीं दोस्तों सुबह सवेरे, गोबर, सोना और तामबा देखना भी सुबह माना गया है ये वस्तों आपको परकर्ति से जोड़े रखती है और आपका दिन शुबह बनाती है दोस्तों सुबह के समय सुर्यदे यानि उगते हुए सुर्यदे के दर्शन करना सुबह माना जाता है इससे सरीर में इस्पूर्ती का संचार होता है सुबह के समय हरी घास देखना भी सुबह होता है वहीं दोस्तों अगर सुबह के समय किसी नदी के दर्शन हो जाए तो ये सुबह माना जाता है नदी का अर्थ प्रगतिशील होता है नदी के बहाव की तरह ही जीवन का बहाव भी होता है जीवन को नदी की तरह सहंसील और धहर्यवान होना चाहिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें